तो कहाने की शुरुआत में हम तांजीरो नाम की एक लड़की को देखते हैं, जो कि बहुत जखमी और परिशान है। के लिए जाना होगा, ताकि उन पैसों से ये लोग पाटी कर सकें, फिर ताँजरो के छोटे बाई बहन, शुघरू को बोलती है कि इनके डैड की गुजर जाने के बाद ये बहुत मिस करता हैं प्रसुने को उब्र टो滨 जिस्से के पता है। और शुकर तुम आगयी याँ पर यार मजे फाल्टूम में पहला जा रहा है इन m evta तांजीरो उस प्रेट को सुनकर बताता है किस प्रेट को इस बंदे ने नहीं, किसी बिल्ली ने तोड़ा है, जिससे हमें पता चलता है कि तांजीरो की सुने की शक्ति कमाल की है, अब तांजीरो सारे चारकोल को बेच देता है, और वापिस अपने घर की तरफ चला जाता है, लेकिन काफी रात हो जाती है चारकुल बेचते बेचते और फिर एक बूड़ा आदमी तांजिरो से कहता है बहुत रात हो गई है पाहट डेविल्स का खत्रा है एक काम करो मेरे घर में रुप जाओ लेकिन तांजिरो ने मना कर देता है नहीं सर कोई बात नहीं मैं चला जाओंगा लेकिन ये ओल्ड मैन फिर से गुस्ते में बोलता है तुमने सुना नहीं मैंने क्या का तो मैं मेरे घर में आ जाओ और तांजिरो उसकी बात मान जाता है और तांजिरो खाना खाता है इसके घर में और मस्त फिर सोने लग जाता है और सोने से पहली ये उस बंदे से पूचता है कि डीमन्स कैसे होते हैं और ये बंदा बताता है कि ये डीमन्स इंसानों को खाते हैं और जमीन से निकलते हैं रात में और उन पर हमला करके उन्हें खा जाते हैं और डीमन्स लेट् पास जाकर वो देखता है कि उसकी बहन और उसका छुटा भाई खून से लट पत है वो अपने घर के अंदर जाकर देखता है और देखता है कि उसका पूरा का पूरा परिवार खून से नहार रखा है उन सभी के डैड बॉडिस अंदर पड़ी है यह देखकर तांजिरो को नेजको हरकत करने लग जाती है और हम देखते हैं कि नेजको का फेस किसी डीमन की तरह लग रहा होता है और नेजको तांजीरो पर ही हमला कर देती है जिसकी वज़ा से ये दोनों उस पहाड़ी से नीचे गिर जाते है अब इसके बाद तांजीरो नेजको के पास आता है और पर चोटने लगी लेकि नैजुको तांजीरो पर ही हमला कर देती है और नैजुको एक डीमन की तरह बनने लग जाती है और साथ में नैजुको का साइज और उसकी ताकत भी बढ़ने लग जाती है बहुत जाता यह देकर तांजीरो रोने लग जाता है और सोचता है कि उसे कल उस शक्स के पास एक Demon Sword है और उसे पता चलता है कि ये बंदा एक Demon Slayer है अब एक Demon Slayer नैज़को को तांजीरो से दूर ले जाता है और उसकी गले पर तलवार रख देता है इसलिए वो उस Demon Slayer से भीक मागता है, कि वो नैजो को छोड़ दे, और कहता है, मेरी बात सुनो, प्लीज, मैं इसे ठीक कर दूँगा, मैं इसे नॉर्मल कर दूँगा, प्लीज, प्लीज, नैजो को छोड़ दो, तांजीरो उटने के बल बैट जाता है, और अपनी बहन को छो जाने लगती है, डीमन स्लेर ये देखकर हक्का बखकर है जाता है, क्योंकि ये डीमन इनसानों को सिर्फ खाना जानते हैं, उन्हें बचाना नहीं, लेकिन नैजो कू डीमन होने के बावजूद भी तांजीरो की रक्षा कर रही थी, और अब ये डीमन स्लेर नैजो को भी और देखता है कि नेजको बिल्कुल सही सलामत है, अब ये डीमन स्लेर तांजिरों से बोलता है, एक आदमी के पास जाओ, जिसका नाम सकोजी उरकोडा की है, ये बंदा तुम्हें माउंट सागिरी के उपर मिलेगा, वहाँ पर जाना और बोलना कि गियो टोमयोका ने तुम् में भी सफर कर सकी, इसलिए ये नेजको को एक टोकर के अंदर रख लेता है, लेकिन देखते हैं कि नेजको उस टोकर के अंदर फिट नहीं आपाती, लेकिन अपनी डीमन्स की पावर की हेल्प से नेजको अपनी बॉड़ी को थूटा कर लेती है, और तांजिरों उसे अप पर हमला कर देता है, और तांजिरों को बचाने के लिए उस डीमन के सर के ओपर हमला करता है, और ये नेजको वहाँ पर आती है, और उस डीमन की बॉड़ी नेजको पर हमला कर देती है, तांजिरों जैसे ही अपनी कुलहारी उठाके नेजको की हेल्प करने के लिए उसकी वरता है तब इस डीमन के सर से जो कड़ चुका था उसके अंदर से दो हाथ भार निकलते हैं जो कि तांजिरो पर हमला करदे द्यों लेकर पार पर अपने सर से हमला करता है और बाद में एक घृर कार माघता है यूическая के फॉन को पॉरी तरह से पीड रहे उती है और नेज By नहीं मार पाता। इस बंदे का नाम है शाकून जी उरकडाकी, ये वो ही बंदा है जिसे तांजीरो ढूंड रहा था, और तांजीरो उसे अपनी फैमिली और नैजुको के बारे में बताता है, कि कैसे डीमन्स ने उसकी सारी की सारी फैमिली को मार डा रहा, और तब ये बंदा तांजीरो को एक तेम्पल में आकर पहुंचते हैं। और यहां पर यह टांजीरो के एक टेस्ट के लिए एक मांटन की चड़ाही पर जाता है। और उस मांटन की छोटी पर जाकर यह बंदा तांजीरो से खहता है। और तांजिरो उन सभी के सभी ट्रैप्स को सूंगते हुए, बहुत मुश्किल से उस पहाड के नीचे वाले घर में पहुंचाता है, जहां पर शाकून जी उसका इंतिसार कर रहा होता है, अब इसके बाद हम एक फ्लैश बैक को देखते हैं, जिसमें ग्यू टोमिया का को पास कर लिया, और मैं तुम्हें मेरे स्टूडेंट के रोप में एकसेप्ट करता हूँ, अभी शाकून जी तांजिरो को बताता है, कि डीमन स्लेट्स बहुत पूराने समय से इंसानों को डीमन से बचाते आ रहे हैं, और इंसानों को खाते हैं, और यह कहां से कब वो से बहुत असानी से डॉज कर पा रहा है, शाकून जी तांजिरो को एक जरने में फैंक देता है, और उसे पानी के साथ ट्रेनिंग करने को कहता है, अब ऐसा करते करते छे महीने हो जाते हैं, और नैजुकू अभी भी गहरी नीद में सो रखी होती है, और अब छे महीनो ट्रेनिंग के बाद तांजिरो उन्हें ट्रैप से बचना और तलवार चलाना भी अच्छे से सीख जाता है, और अब ट्रेनिंग करते करते पूरा एक साल हो जाता है, और शाकून जी तांजिरो से कहता है, बच्चे अब मेरे पास तुमें सिखाने के लिए कुछ नहीं पढ़ जाता है, कि इस पत्थर कोई कैसे काटे का भाई इतना मुटा है तो, अब टांजीरो थोड़ी हिम्मत करके उस पत्थर पर अपनी स्वोर से हमला करता है, पर इस पत्थर पर खरोंच तक नहीं आती है, इसके बाद हम देखते हैं कि तांजीरो फिर से अपने ट्रेन कर नाम है सावीतो, और इस लड़के नेक फॉक्स मास्क पहना होता है, अब ये बंदा तांजीरो पर हमला कर देता है, और तांजीरो को दूर जाकर गिरा देता है, और इससे पूछता है, अब यो नले, छे महीने तक तो ने क्या किया? क्या कर रहा था तू ट्रेनिंग में हैं अब तांजीरो को गुस्सा जाता है और वो उस पर हमला करता है लेकिन सावी तो उसे एक ही जटके में नीचे गिरा देता है और तांजीरो वहीं पर बेहोश हो जाता है अब थोड़ी देर बाद शाम जाती है और तांजीरो को होश आता है और यह दिखता है कि उसके पास बहुत तेजी से हमला कर सकता है, इंसान के फिफड़ी जितने ज़्यादा मजबूत होंगे, वो उतनी ज़्यादा ताकत से हमला कर पाता है, लेकिन तांजीरो को उसकी बाते समझ में नहीं आ रही थे, और सब कुछ है, उपर से जा रहा था इसके सब के, क्या बोल रही है ये सावितो का मुस्कुराता हुआ चहरा देखता है, माकोमो तांजीरो से कहती है, कि जो तुमने अभी किया, उसे कभी बूलना मत, और उसको भी हरा देना, और ऐसा बूल कर, ये दुनों वहाँ से गाया बचाते, और हम देखते हैं कि तांजीरो ने उसके मास्क को नहीं, बल और जाते जाते तांजीरो उससे कहता है, कि वो सावितो और माकोमो को उसकी तरफ से बाय बोले, और ये सुनकर शकुन जी बहुत ज़्यादा है रान हो जाता है, क्योंकि ये दोनों के दोनों बच्चे बहुत साल पहले ही मारे जा चुके हैं, जिसका मतलब है कि अभी तक उन मरे हुए बच्चों के साथ ट्रेनिंग कर रहा था, अब शाम होने तक तांजीरो माउंट फूजी पर पहुंच आता है, और यहाँ पर इसे बहुत सारे लोग दिखाए देते हैं, जो कि फाइनल सेलेक्शन के लिए यहाँ पर आ रखे दे, और तभी यहाँ पर दो इसके बाद तांजीरो को खाने के लिए आपस में ही लड़ने लग जाते हैं, जिससे देकर तांजीरो बहुत जाता डर जाता है, अब यह दोनों डिमन्स एक साथ तांजीरो पर हमला करते हैं, तांजीरो एक गहरी सांस लेता है, और अपनी ट्रेनिंग को याद करता है, औ और उन दोनो डीमस पर हमला करता है। और उनका सर बीच में से कार देता है। और उन दोनो डीमन्स की मौत हो जाते है। तांजिरो फाइनली अपने ट्रेनिंग को लिग कर बहुत ज़्यादा है। यस, मेरी ट्रेनिंग रंग लाए, मैंने ये कर दिखाया। और वो देखता है कि एक लड़का उस डीमन से बच्चते होए भाग रहा होता है तांजिरो पास जकर देखता है कि वहाँ पर एक बहुत बड़ा सा भ्यानक सा डीमन उस लड़के के पीछे पड़ा हुआ है और तांजिरो उस डीमन को दिखकर बहुत जादा डर जाता है अब ये डीमन तांजिरो के सामने खड़ा होता है और इसके हाथ में एक बच्चा होता है और डीमन इसे खा लेता है और वो लड़का जो इस डीमन से बच्चते हैं भी भाग रहा था लेकिन अब ये डीमन रिलीज हो चुका है और डीमन बताता है कि जब उसे कैद किया गया था यहाँ पे अब से लेकि अब तक ये फाइनल सिलेक्शन के 50 स्टूडेंट्स को खा चुका है और तब ये डीमन तांजिरों से कहता है और तांजिरों को ये भी पता चलता है कि अब तक ये उनकी आतमों के साथ ट्रेइनिक कर रहा था और तांजिरों को बहुत जाता गुस्सा आजाता है और उस डीमन के उपर हमला करने के लिए उसकी तरफ बढ़ता है और तबी तांजीरो वाटर वीदिंग की फर्ष्ट फॉर्म सर्फेसलेस का यूज करता है और उस डीमन की गर्दन को काट के अलग कर देता है और इसके बाद तांजीरो को बहुत सारी स्पिरिट्स दिखाई दीती है और ये सब वो ही बच्चे होते हैं जिने ये डीमन्स निकल गया था और इस डीमन के मरते ही इन सभी स्टूडेंट्स की आतमाओं को शान्ती मिल जाती है और सभी के सभी मुक्त हो जाते हैं अब इसके बाद तांजीरो कई दिनों तक उन डीमन्स से फइट करता है और वापिस वहीं पर लोडता है जहाँ पर फाइनल सेलेक्शन होना था और तांजीरो देखता है कि स्टार्टिंग में जो पचास स्टूडेंट्स थे वहाँ पर उनमें से सिरफ चार ही स्टूडेंट्स बच्चे हैं इसमें हमारा ये दोस्त जैनेट्स भी होता है भाई मस्तबंदा यारी बाद में मिलेगा में मिलते हैं भाई बोजल मिलते हैं अब वो दुनों ट्विन गल्स वहाँ पर आचाती हैं इस फाइनल टेस्ट को पास करने के लिए और तभी हर एक स्टूडेंट्स के उपर एक क् जाएगा इनके मीशन के बारे में जुकिनेज़ डीमन स्लियर कंप्लीट करने होगी और हम दिखते हैं कि इस जैनेट्स के पास क्रो के जगा एक चीडिया आकर बैट जाती है अब इसके बाद इन सभी को एक मिटीरियल चूज करने के लिए यूज किया जाएगा और तांज चैनेजरो षाकुंझी के पास जाकर मिलता है और चैनेजरों चानले के लिए अब कुछ दिन बीच जाते हैं और तांजिरों के लिए एक नई स्वोड लेकर आया है और इसे देखकर सभी लोग हैरान रह जाते हैं यूकि Blacks Food बहुत Rear होती है और बहुत कम Demon Slates के पास ही ये स्वोड होती है और तभी यहाँ पर एक Crew आ जाता है जो कि Tanjiro को उसके पहली Mission की बारे में बताता है और यहाँ पर Tanjiro को एक काजुमे नाम का बंदा दिखता है और यह बंदा Tanjiro को उसी जगह पर लेकर जाता है जहाँ पर उसकी Girlfriend कल रात को गायब हो गई थी Tanjiro को एक Demon की बहुत हलकी सी स्मेल आती है और काजुमी याद करता है कि कैसे उसकी Girlfriend के फादर ने कल रात को इसको बहुत पेला पेला मतलब की बेटा क्योंकि इस लड़की की वज़ा से ही उसके बेटे गायब हो चुकी है अब थोड़ी दिर बाद रात हो जाती है और यहाथ उस लड़की को अपने अंदर खीच लेते हैं तभी तांजिरो को उस Demon की स्मेला चाती है और तांजिरो उस Demon के पीछे भागने लग जाता है और तांजिरो एक जग़ा पर आकर रुखता है और अपनी तलवार को जमीन के अंदर गुसा देता है जहाँ पर शाकोंजी तांजिरो को बताता है कि सिर्फ एक ही डीमन है जो कि इंसानों को डीमन में बदल सकता है और ये सबसे पहला इंसान था इस Anime की दुनिया में जो कि डीमन में कनवर्ट हुआ था ये बंदा हजारों सालों से जिन्दा है और इसका नाम है Michael Jackson और नई मजाकर रवाई इस बंदे का नाम है मुजान केबो सूची और ये बंदा इस सीरिस का में विलन भी है और इसी बंदे ने तांजिरो की फैमिली को मारा है और ये बंदा नैजुको को वापिस से इंसान में कनवर्ट कर सकता है इसलिए तांजिरो को इस बंदे को डूणना होगा और नैजुको को वापिस से ठीकर ना होगा अब इसके बाद हम वापिस से प्रेजिन में आ चाते हैं और उनमें से एक डीमन छुपके से वापिस उस लड़की पर हमला कर दीता है जिस पर तांजिरो अपना वाटर्मेल टैक Jub करता है लेकिन ये डीमन उसके इटैक से बचाता है और ये बताता है कि उसने आज तक वह जितनी भी लड़कें को खाया है य उनकी कुछ ना कुछ चीज़ें अपने पास रखता है और ये तांजिरो को अपना collection दिखाता है और इस collection में हम एक red ribbon को भी देखते हैं जो कि काजुमे की girlfriend का होता है और इसे देखकर काजुमी समझ जाता है किसकी girlfriend अब मर चुकी है और काजुमी रोने लग जाता है और उनमें से एक demon अब मौका देखकर इंसानों का साथ दे रही है, ऐसा कैसे हो सकता है, और नेजुको उन दोनों में अपनी फैमिली को लिखती है, और तभी तांजीरो को एक बात यह दाती है, और शाकून जी ने इसे बताया था, कि जब नेजुको सो रही थी, तो इसने नेजुको को हिपनोडाइज करके, उसक पास बुलाता है, और अब जैसे ही नेजुको, तांजीरो के पास जाने लगती है, वो डीमन्स वापी से नेजुको पर हमला कर देते हैं, लेकिन नेजुको बहुत असानी से उनके अटेक्स को डॉज कर देती है, और उन डीमन्स से बच जाती है, और इसे देखर तांजीर के ओपर एक डीमन से फाइट कर रही होती है अब तांजिरो उस जमीन के अंदर जाता है और देखता है कि चारो तरफ बस एक ग्रीन कलर का पानी होता है और तभी दो डीमन उसके पास आते हैं और तांजिरो अपनी वाटर ब्रीधिंग वर्पूल टेकनीक का यूज करता है औ तांजिरो उस डीमन के मुख्यों पर अपनी स्वोड रख देता है और इस डीमन से मुजान के बारे में पूछता है और अब जैसे ही डीमन मुजान का नाम सुनता है तो ये डर से कांपने लग जाता है और इसे मुजान का चहरा याता है जो उसे चुप रहने के लिए के ल नेजुको नेजुको कि चोट ठीक होने लग जाती है और इसी तरह से तांजीरो के पास आता है और उसे बोलता है तो मैं तौक्यों चाने लगता है और शाम होते होते तांजिरो टोक्यों में पहुंच जाता है और तभी तांजिरो को वहां पर एक डीमन की स्मेल आती है ये स्मेल बिल्कुल वैसी ही थी जो तांजिरो को उसके घर पर जो हमला हुआ था उस टाइम पर आई थी तांजिरो समझ जाता है कि ये स्मेल मुजान की है और उ की समेल से समझ है कि ये दोनों इंसान हैं except मूजान दीमन है और इसे समझ नहीं या ता कि ये बंदा इंसानों के साथ कर किया रहा है और टान Fisa पता है और मूजां भी टांजिरो की ड्रेश को देकर समझ जाता है कि टान्जिरों पहला पार्टे ही पे खतम हो जाता है तो गाईज यही थी आज की वीडियो और इसके अगले पार्ट के लिए 4000 लाइक्स का टार्गेट पूरा कर देना और रैंकिंग आफ इंक्स का भी दूसरा पार्ट एक दो दिन में आ जाएगा तो ठीक है गाईज और मिलते हैं अगली व